मेरे पास गाड़ी प्लस गन भी है, आपके लिए पांचों तैयार है, बस आदेश करिएगा। मैं फालतू की बकवास में भरोसा नहीं करता हूं। जिस भाषा में समझोगे उस भाषा में समझाएंगे।
सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या के बाद भले ही राजस्थान पुलिस ने तमाम अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया हो, लेकिन अभी भी सुखदेव सिंह जी को इंसाफ नहीं मिला है। दोस्तों, कहा जा रहा है जिन शूटरों ने सुखदेव सिंह जी के ऊपर फायरिंग करा, अब उन शूटरों की खैर नहीं, उनके एनकाउंटर का मांग करा जा रहा है। सवाल यह आता है, क्या सुखदेव सिंह जी के हत्यारों का एनकाउंटर होगा? आज के इस वीडियो में आपको हम बताएंगे दोस्तों, आखिरकार किस तरह से अब राजपूत समुदाय के लोग गुस्से से आग बबूला हो चुके हैं। एक एक करके तमाम बातों का खुलासा करेंगे, वीडियो को पूरा देखना। साथ ही साथ आप सबों को सबसे पहले नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल, जय श्री महाकाल दोस्तों। और इस वीडियो को देखने वाले सभी भाइयों और सभी बहनों को हमारे तरफ से दिल से सलाम। जैसा कि आप सबों को पता होगा दोस्तों, सुखदेव सिंह गोगामेड़ी जी का हत्या पांच दिसंबर दो हज़ार तेईस को कर दिया गया। इनकी हत्या के बाद दोस्तों हाल ही में गोगामेड़ी गांव में सर्व समाज के लोगों के द्वारा एक मीटिंग रखा गया, जिस मीटिंग में उत्तर प्रदेश से वीरू दादा भी आए थे। वीरू दादा ने इन दोनों शूटरों के लिए जो कहा उसे सुनकर आप लोग भी सन्न रह जाओगे। उससे पहले चर्चा करते हैं दोस्तों, इनकी हत्या के बाद कुछ समय पहले डाकू जगन गुर्जर ने भी लॉरेंस बिश्नोई को धमकाया था। आपको याद होगा दोस्तों, डाकू जगन गुर्जर ने कहा था सुखदेव भाई की हत्या का बदला तो हम लेंगे। और आपको बता दूं, डाकू जगन गुर्जर ने साफ साफ कह दिया था कि किसी भी कीमत पर लॉरेंस गैंग को नहीं छोड़ेंगे। लेकिन दोस्तों जगन गुर्जर ने जैसा कहा वैसा हुआ नहीं। जगन गुर्जर ने सुखदेव सिंह जी के बारे में कहा ये गरीबों के मसीहा थे, ये लोगों को बचाने का काम करते थे और लोगों को बचाने वाला का जिस कदर हत्या कर दिया गया उन्हीं के घर में, ये बिल्कुल गलत है। और आपको बता दूं, जगन गुर्जर ने कहा था किसी भी जाति का गुंडा क्यों ना हो, लेकिन हम उसे छोड़ेंगे नहीं। लेकिन अब दोस्तों जिस तरह से वीरू दादा ने अपना बयान दिया, उस बयान से तो मानो कि चारों तरफ हर कोई हिल गया। आपको पता होगा दोस्तों, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो सुखदेव सिंह गोगामेड़ी जी की हत्या के बाद इंसाफ चाहते हैं, और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका कहना है सुखदेव सिंह गोगामेड़ी का हत्या जो कि एक बहुत बड़ा छल है, और यह छल किसी और के साथ नहीं है बल्कि हिंदू समुदाय के लोगों के साथ है। सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या के बाद बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका मांग है कि इन शूटरों का एनकाउंटर कर दिया जाना चाहिए। आप देख सकते हो दोस्तों, यही वो दोनों शूटर है जिसने सुखदेव सिंह जी के ऊपर गोलियां बरसाया था। हाल ही में दोस्तों जिस तरह से इनके गांव आकर वीरू दादा ने अपना बयान दिया, जरा उस बयान को आप लोग भी सुन लो। आपको बता दूं, वीरू दादा का कहना है जिस तरह से सुखदेव भाई का हत्या करा गया, जिस तरह से सुखदेव सिंह जी का हत्या करा गया, ये बहुत ही बड़ा छल है। और आपको बता दूं, उन्होंने ये भी कहा ये राजपूत समुदाय के लोगों पर हमला है। और आपको बता दूं, वीरू दादा ने कहा इन दोनों शूटरों का एनकाउंटर तो होना ही चाहिए, अगर पुलिस वाले इनका एनकाउंटर नहीं करेंगे तो उसके बाद जिस चीज से हम लोगों को मुकाबला करना होगा कर लेंगे, अगर गोली से मुकाबला करना होगा तो वो भी कर लेंगे। और आपको बता दूं, वीरू दादा ने कहा मुझे डर नहीं लगता, मुझे जेल भी भेज दिया जाए तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आपको बता दूं, वीरू दादा ने जो अपना बयान दिया उसके बाद तमाम राजपूत समुदाय के लोगों ने कहा कि हाँ, सुखदेव सिंह जी के हत्यारों का एनकाउंटर तो होना ही चाहिए। आपको बता दूं दोस्तों, सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या में शामिल इन दोनों शूटरों को जो गिरफ्तार करा गया, जिसमें से एक का नाम nitinfauji, दूसरे का नाम रोहित राठौड़ है। यह कहा जा रहा है दोस्तों, इन हत्यारों को जेल में भी जगह नहीं मिलना चाहिए, इन लोगों को सीधा ऊपर भेज दिया जाना चाहिए। लेकिन अब सवाल यह आता है, क्या सुखदेव सिंह गोगामेड़ी के हत्यारों का एनकाउंटर कर दिया जाएगा? जिस तरह से राजपूत समुदाय के लोगों के मन के अंदर गुस्सा है, क्या इनका एनकाउंटर होगा? क्या इन शूटरों को नहीं छोड़ा जाएगा? तो आपको बता दूं दोस्तों, मैक्सिमम लोगों का मांग है इन शूटरों का एनकाउंटर होना ही चाहिए। और जब इन दोनों शूटरों का एनकाउंटर होगा तभी जाकर सुखदेव सिंह जी को सच्ची श्रद्धांजलि देना माना जाएगा। लेकिन यह बहुत बड़ा सवाल है कि इनका एनकाउंटर होगा या फिर नहीं होगा, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन आपको बता दूं दोस्तों, सुखदेव सिंह गोगामेड़ी जी की हत्या के बाद इनकी तीसरी पत्नी के ऊपर भी अब लोग आरोप लगा रहे हैं। इनकी तीसरी पत्नी का नाम है सपना सोनी। जैसा कि आप सबों को पता होगा, इनकी तीन तीन पत्नियां थी और सपना सोनी के ऊपर भी लोग आरोप लगा रहे हैं। लोगों का मानना है कि हो सकता है कि इसकी तीसरी पत्नी ने प्रॉपर्टी के कारण इसका हत्या करवा दी हो। तो अब ऐसा कहा जा रहा है दोस्तों, दूसरे एंगल से आरोप इनकी तीसरी पत्नी पर भी लग रहा है। और अब लोगों का मांग यह भी उठ रहा है धीरे धीरे कि इनकी तीसरी पत्नी से भी पूछताछ किया जाना चाहिए। और आपको बता दूं, सर्व समाज के लोगों के द्वारा जो मीटिंग करा गया, उस मीटिंग में लोगों के द्वारा यही शपथ लिया गया कि सुखदेव सिंह के हत्यारों को किसी भी कीमत पर माफी नहीं मिलना चाहिए, उन हत्यारों का सीधा एनकाउंटर होना चाहिए। तो जो भी जानकारियां थी दोस्तों मैंने आपको बता दिया। आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आपको पता चल गया होगा दोस्तों कि पहले डाकू जगन गुर्जर ने धमकाया था, लेकिन जगन गुर्जर ने कुछ भी नहीं करा। लेकिन अब जिस तरह से वीरू दादा उत्तर प्रदेश से राजस्थान आकर लॉरेंस बिश्नोई गैंग के शूटरों के एनकाउंटर की बात करे हैं, उसके बाद से दोस्तों बहुत सारे लोगों का मांग यही हुआ है कि हाँ, वीरू दादा सही बोल रहे हैं। बाकी आप बताना दोस्तों, क्या इन शूटरों का एनकाउंटर हो जाना चाहिए? क्या इन शूटरों को गोलियों से भून दिया जाना चाहिए? जिस तरह से सुखदेव सिंह जी को इन शूटरों ने गोलियों से भुना, क्या इन शूटरों का भी वैसा ही हश्र होना चाहिए? आप लोग कमेंट में लिख के बताना। बाकी अपना ध्यान रखना, अपने परिवार वालों का ध्यान रखना। जय हिंद, राम राम सारे भाइयों को। मिलता हूं अगले नए वीडियो में नई खबर के साथ।